आपने चिकन के साथ प्याज, टमाटर, मिर्ची, अदरक, लहसुन सब कुछ मिक्स करना है। मिक्स करके इसको ना हांडी में डाल देना है। लास्ट में आप देखेंगे आपकी जो Chicken Curry है ना बहुत ही बेहतरीन बन के तैयार होगी और एकदम सॉफ्ट और जूसी चिकन बनेगा। तो आज मैं आपको बताऊँगा बैचलर Chicken Curry कैसे बनाई जाती है। इसको बनाने के लिए आपको ज़्यादा मेहनत नहीं लगने वाली है और ना ही इस Chicken Curry को बनाने के लिए ज़्यादा सामान की जरूरत पड़ेगी। और लास्ट में मैं आपको चिकन की कटिंग करना बताऊँगा, कैसे चिकन के प्रॉपर बराबर पीसेस किए जाते हैं और कौन से पीस हमें खाने चाहिए और कौन से पीस नहीं खाने चाहिए। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने एक के जी चिकन लिया है, विद बोन चिकन। चिकन को अच्छे से मैंने धो लिया है और ये पीसेस मैंने खुद एक बराबर कटिंग की है। सबसे पहले आपने क्या करना है, चिकन को मैरिनेट करना है। एक छोटा चम्मच भर के आप इसमें नमक डाल दीजिए, आधा छोटा चम्मच आप इसमें हल्दी पाउडर ऐड कर दीजिए और डेढ़ छोटा चम्मच आपने इसमें देगी मिर्च पाउडर डालना है। देगी मिर्च पाउडर से कलर भी अच्छा आता है और जितना हमें तीखा चाहिए होता है ना उतना स्पाइसी भी हो जाता है इससे। मैंने तीखे वाली लाल मिर्ची पाउडर ऐड नहीं की है इसमें। साथ में आपने इसमें एक छोटा चम्मच भर के धनिया पाउडर ऐड करना है और एक छोटा चम्मच आप इसमें जीरा पाउडर ऐड कर दीजिए। कच्चा जीरा पाउडर का यूज़ किया है यहाँ पे मैंने। और आधा छोटा चम्मच मैंने इसमें रोस्ट की कसूरी मेथी ऐड की है। अब हम इसमें प्याज टमाटर भी ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैंने चार प्याज, तीन टमाटर, चार हरी मिर्ची, थोड़ा सा हरा धनिया, एक छोटा टुकड़ा अदरक और लहसुन की कलियाँ ली हैं बारह से पंद्रह। अदरक को आप बारीक काट लीजिए, लहसुन को कूट लेना आपने और प्याज को भी बारीक काट लीजिए जितना बारीक आप इसको काट सकते हैं। और टमाटर और हरी मिर्ची को ज़्यादा चॉप नहीं करना है, बारीक नहीं काटना है। देखिए थोड़ा सा मोटा मोटा काटा है मैंने टमाटर और मिर्ची को और धनिया को भी मैंने बारीक काट लिया है। तो जो प्याज है डाल दीजिए चिकन के अंदर, देखिए इस तरह से। और टमाटर और हरी मिर्ची भी साथ में ही डाल देते हैं और जो लहसुन और अदरक रखा है ना उसको भी डाल दीजिए। आप चाहें अदरक लहसुन का पेस्ट भी यूज़ यहाँ पे कर सकते हैं। इसके बाद आपने चिकन को ना मिर्च मसालों के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। ये देखिए इस तरह से अच्छे से मैरिनेट कर लीजिए चिकन को। अब चिकन को ना मैरिनेट करके रखने की ज़रूरत नहीं है यहाँ पे, इसको डायरेक्ट हम तड़का लगाएंगे। तो यहाँ पे देखिए चिकन हमारा अच्छे से मैरिनेट हो चुका है। इसके बाद आपने कोई भी मोटी सी कढ़ाई लेनी है और उसमें सरसों का तेल डालना है। ऑयल को आपने अच्छी तरह से ना गर्म कर लेना है, क्योंकि जो सरसों के तेल में स्ट्रॉन्ग फ्लेवर होता है ना, तब तक गर्म करना चाहिए जब तक उसमें अच्छे से धुआं ना निकल जाए। इसके बाद आप इसको नॉर्मल टेम्परेचर में ले जाइए। जैसे ऑयल थोड़ा ठंडा हो जाए आपने इसमें तीन से चार तेज पत्ता, दो आप इसमें बड़ी इलायची, साथ में दो छोटे टुकड़े आप इसमें दालचीनी के ऐड कर दीजिए, दो से तीन छोटी इलायची, दो से तीन आपने इसमें लौंग डालने हैं, छोटा टुकड़ा आपने इसमें जावित्री ऐड करनी है। खड़े मसालों से ना ग्रेवी में अच्छा फ्लेवर आता है। अगर आप खड़े मसाले नहीं डालना चाहते हैं तो गरम मसाला पाउडर का यूज़ कर सकते हैं चिकन बनाने के लिए। और साथ में आपने इसमें एक छोटा चम्मच भर के साबुत जीरा ऐड करना है। आराम से मसालों को तिड़कने दीजिए। आपने मिर्च मसालों से मैरिनेट किया हुआ चिकन ऐड कर देना है कढ़ाई के अंदर और हल्का सा आपने पानी भी डालना है, क्योंकि बाउल में ना मसाले चिपके हुए रह जाते हैं, तो थोड़ा सा पानी मिक्स करके डाल दीजिए। और गैस की फ्लेम इसके बाद आपने हाई करनी है और हाई फ्लेम में कम से कम दो मिनट तक चिकन को भून लेना है ताकि चिकन अच्छी तरह से ना गर्म हो जाए यहाँ पे।
और ये देखिए, चिकन हमारा अच्छे से यहाँ पे गर्म हो चुका है। इसके बाद आप चिकन को ऊपर से कवर कर दीजिए। गैस की फ्लेम मीडियम रखनी है। पाँच मिनट तक मीडियम फ्लेम में आपने इसको पकने देना है। सिर्फ आपने चार स्टेप को फॉलो करना है जो मैं आपको बताऊंगा अभी यहाँ पे। ये देखिए, पाँच मिनट के आपको दिख रहा होगा यहाँ पे चिकन के अंदर जो मॉइस्चर है अभी बहुत कम है, बट अभी हम चिकन को ना इसके बाद लो फ्लेम में पकाना शुरू करेंगे। जैसे हम चिकन को लो फ्लेम में पकाएंगे, चिकन अपने आप ही पानी छोड़ देगा। फिर से ऊपर से कवर कर दीजिए। अब आपने गैस की फ्लेम ना लो कर देनी है और 10 मिनट तक चिकन को लो फ्लेम में पकने देना है। और के देखिए 10 मिनट यहाँ पे हो चुके हैं और चिकन ने यहाँ पे पानी भी छोड़ दिया। देखिए ग्रेवी जैसी बन चुकी है। तो लो फ्लेम में पकाएंगे, आपके जो प्याज और टमाटर है ना इसके अंदर अच्छी तरह से वो गल जाएंगे, एकदम स्मूथ सी ना ग्रेवी बन जाएगी उनकी। तो फिर से आप ऊपर से कवर कर दीजिए, क्योंकि चिकन को पकने के लिए 25 से 30 मिनट का टाइम लग जाता है। और ये देखिए गैस की फ्लेम में आपको दिखा देता हूँ, इतनी ही फ्लेम में आपने चिकन को पकाना है। घर पर आप मीडियम फ्लेम में पका सकते हैं, घर पर ना गैस की फ्लेम कम आती है। तो यहाँ पे पाँच मिनट तक मैंने चिकन को फिर से पका लिया है। और ये देखिए टोटली चिकन को पकते हुए बीस मिनट हो चुके हैं। तो ये तीसरा स्टेप है। और ज़्यादा चिकन को देखिए आपने हिलाना नहीं है ताकि चिकन हमारा टूटे ना। और ये देखिए जो लेग पीस है ना, ये यहाँ पे पक चुके हैं, ये 20 मिनट में पक जाते हैं अच्छी तरह से। इनको निकाल लेते हैं क्योंकि इनको ज़्यादा देर पकाएंगे टूट जाते हैं। और इसके बाद चिकन को फिर से ऊपर से पाँच मिनट के लिए कवर कर देते हैं। तो चौथी बार मैंने चिकन को कवर किया है और ज़्यादा हिलाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। और ये देखिए प्याज टमाटर अच्छी तरह से गल चुके हैं, एकदम स्मूथ ग्रेवी बन चुकी है ना, और जो मॉइस्चर था वो भी ख़त्म हो चुका है। तो इसके बाद आपने इसमें ना पानी ऐड करना है, क्योंकि अभी हमें इसमें ना ग्रेवी चाहिए होगी। तो लास्ट में आप इसमें पानी डाल दीजिए और ग्रेवी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। ज़्यादा ग्रेवी खाना पसंद करते हैं पानी की क्वांटिटी थोड़ी सी बढ़ा सकते हैं और गर्म पानी का यूज़ करना आपने यहाँ पे। और जो चिकन के लेग पीसेस है वो भी आपने लास्ट में डाल देने हैं और इनको भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। गर्म पानी अपने लास्ट में ग्रेवी में तो डालना है, क्योंकि ठंडा पानी डालेंगे चिकन अच्छे से पक चुका है, चिकन ना टूटना शुरू हो जाएगा। ऊपर से कवर कर दीजिए, एकदम लो फ्लेम में पाँच मिनट तक आपने चिकन को पकने देना है। तो देखिए चिकन को पकते हुए टोटली 30 मिनट हो चुके हैं और ग्रेवी ने अच्छे से यहाँ पे ऑयल भी छोड़ दिया है और चिकन भी हमारा पक चुका है। लास्ट में आप इसमें थोड़ा सा गर्म मसाला पाउडर डाल दीजिए। जो हरा धनिया कटिंग करके रखा था वो भी आपने लास्ट में ऊपर से डाल देना है और गर्म मसाला पाउडर और हरे धनिया को आपने अच्छी तरह से चिकन के साथ मिक्स कर लेना है। तो ये हमारी Chicken Curry बनके तैयार हो चुकी है। इसको आप रोटी, नान, लच्छा परांठा या राइस के साथ किसी के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। तो चलिए अब आपको चिकन कटिंग करने का तरीका बताता हूँ। कि देखिए यहाँ पर मैंने 900 ग्राम का चिकन लिया है। तो सबसे पहले आपने लेग और ब्रेस्ट को ना अलग कर देना है, देखिए इस तरह से। और लेग में ना एक ज्वाइंट होता है, देखिए ये ज्वाइंट होता है ना, इसको आपने निकालना है। तो कैसे निकालना है, इस तरह से आप इस ज्वाइंट को निकाल सकते हैं देखिए नाइफ से। और ये जो ज्वाइंट होता है ना, इसको ना खाया नहीं जाता है, क्योंकि देखिए इसके अंदर कितना ब्लड जैसा होता है। और इसके बाद आपने लेग और थाई को अलग कर देना है। यहाँ भी एक ज्वाइंट होता है, जैसे आप इसके ऊपर नाइफ रखेंगे अपने आप ही अलग हो जाते हैं ये। और इसके ऊपर जो एक्स्ट्रा फैट होते हैं उनको निकाल दीजिए।
और इसके बाद अपने लेग के ऊपर ना कट लगाने हैं तो ये देखिए एक कट यहाँ पे लगा दीजिए और एक कट आपने ना लेग के ऊपर वाली साइड में लगाना है ताकि लेग जो जब पके ना अच्छे से सिकुड़ जाए। ये देखिए दो कट लगाए हैं और जो थाई है उसके आप दो से तीन पीसेस कर लीजिए। देखिए थाई के मैंने यहाँ पे तीन पीस किए हैं, आप दो करना चाहें दो भी इसके कर सकते हैं पीसेस। इसके बाद सबसे ज़्यादा गलती करते हैं चिकन ब्रेस्ट कटिंग में, तो ये देखिए जो चिकन की गर्दन होती है इस तरह से आपने कट लगाने नाइफ से और ये अलग हो जाती है इस तरह से, और इसका भी यूज़ नहीं किया जाता है Chicken Curry के अंदर। और चिकन ब्रेस्ट के सेंटर में एक ज्वाइंट होता है, तो ये देखिए यहाँ पे ना आपने नाइफ रखना है बिल्कुल सेंटर में और नाइफ की नोक से ना वो ज्वाइंट अपने आप ही अलग हो जाता है। और ये देखिए इस तरह से आपने पूरे सेंटर से कटिंग करनी है देखिए ब्रेस्ट की। तो ये वाला सीक्रेट आपको कोई नहीं बताएगा। ज़्यादातर हम ब्रेस्ट कटिंग करते हैं ना तो पूरा ब्रेस्ट फट जाता है, एक ही ब्रेस्ट पूरा रहता है। इसके बाद इस तरह से आपने चिकन ब्रेस्ट के पीसेस भी कर लेने हैं। ये चिकन ब्रेस्ट थोड़ा सा बड़ा है तो इसके मैं चार से पांच पीसेस कर रहा हूँ। अगर चिकन ब्रेस्ट थोड़ा छोटा ना उसके तीन ही पीसेस निकाले जाते हैं Chicken Curry के अंदर। तो इस तरह से आप चिकन की कटिंग कर सकते हैं या फिर करवा सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा होगा लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। Okay friends, thank you.